तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Paytm ऐप से संबंधित। जैसा कि आप लोग को पता होगा और जिन लोगों को नहीं पता है मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि आरबीआई सभी बैंकों का बैंक होता है, तो सभी बैंक को रेगुलेट करता है और आरबीआई की जो भी वो परमिशन देती है सभी बैंकों को मानना होता है। तो Paytm में ऐसा कुछ खामी पाया गया है जिसके चलते आरबीआई ने उसको बहुत सारी पाबंदी लगा दी है। तो आरबीआई ने Paytm पेमेंट्स बैंक से बोला है कि आप उनतीस तारीख तक का लास्ट डेट दिया हुआ है कि इस दिन तक आप अपने सारे ट्रांजैक्शन को पूरे कर लीजिए। तो इसी बात को लेकर बहुत से लोगों को कंफ्यूजन है कि उनतीस तारीख से पहले क्या क्या सेवाएं मिल रही है और उनतीस तारीख के बाद क्या होगा Paytm पेमेंट्स बैंक के साथ। तो सबसे पहले की बात करें तो सीधे सीधे आरबीआई बोला है कि आप अब आप कोई भी Paytm पेमेंट्स बैंक में नए कस्टमर को ऐड नहीं करेंगे, कोई भी नया खाता नहीं खुलेगा। अब बात करते हैं जिनका पहले से Paytm पेमेंट्स बैंक में अकाउंट है उनका क्या होगा। तो उनका अकाउंट जैसे भी वैसे चलता रहेगा। आप उनतीस तारीख तक, उनतीस फरवरी 2024 तक आप अपने खाते में जो भी राशि है आप उसका किसी भी तरह यूज कर सकते हैं। आप कुछ भी अपने Paytm पेमेंट्स बैंक में पैसे जमा भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा उनतीस फरवरी तक। अब बात करते हैं उनतीस फरवरी 2024 के बाद क्या होगा। तो जो भी पहले से कस्टमर है Paytm पेमेंट्स बैंक का, उन्हें कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। आप उनतीस फरवरी के बाद भी अपने पैसे को जब भी इच्छा हो, मार्च अप्रैल, आप इजीली ढंग से कहीं भी निकाल सकते हैं। आपका पैसा कहीं भी डूबने वाला नहीं है, आप उसको जब चाहें तब निकाल सकते हैं। उनतीस फरवरी के बाद अपने आप Paytm पेमेंट्स बैंक में कहीं से पैसे मंगा नहीं सकते हैं या फिर कहीं से पैसे जमा नहीं कर सकते हैं और यूपीआई से भी कोई ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हैं। और जैसे फास्टैग हुआ ना, ये सब रिचार्ज नहीं कर पाएंगे उनतीस फरवरी के बाद। अब बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे सिचुएशन होंगे जबकि उनतीस तारीख के बाद यानी उनतीस फरवरी के बाद आपको कैशबैक या ब्याज मिलने वाला होगा, उस पैसे का क्या होगा। तो वो पैसे आपके नहीं रुकेंगे, वो पैसे आपके अपने अकाउंट में ऑटोमेटिक वो आ जाएंगे और आप उसे भी आराम से उनतीस फरवरी के बाद निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या Paytm बंद हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होता है। जो भी ऐसा कभी भी कोई भी कंपनी अगर कोई ऊपर से गाइडलाइन आती नहीं मानती है तो अगर उसको सर्विस को बंद कर दिया जाता है तो उसमें कई कंपनियां मिलकर उस कंपनी को अधिग्रहण कर लेती हैं, मतलब ले लेती हैं एक तरह से, वो दूसरे बैंक के साथ जुड़ के काम करने लगता है, जैसे कि यस बैंक के साथ हुआ था। लेकिन फिलहाल अभी जो बात निकल के आ रही है, Paytm इस पर तेजी से काम कर रहा है। हो सकता है उनतीस फरवरी तक जो भी आरबीआई ने मांगा है उससे डॉक्यूमेंट या कुछ भी सबमिट करने के लिए, तो सब कुछ अगर जमा कर देती या फिर जिसके भी कमी की वजह से जो भी बैन लगा है अगर आरबीआई के सामने वो सही तरीके से पेश कर देती है तो आपका Paytm ऐप फिर भी चलता रहेगा। बाकी कस्टमर को कोई दिक्कत नहीं है, आप उनतीस तारीख तक नॉर्मल यूज करिए और उनतीस तारीख के बाद आप कोई सेवा यूज नहीं कर पाएंगे, आप अपने पैसों को इजीली ढंग से निकाल लीजिएगा, आपका पैसा कहीं डूबने वाला नहीं है। लेकिन जहां तक मुझे पता है बंद नहीं होगा, कोई ना कोई कंपनी इसके साथ आ जाएगी और उसके साथ टाई अप करके काम हो जाएगा, फिर से नए सिरे से पुराने अकाउंट भी रहेंगे, नए कस्टमर भी आप उसमें ऐड करने लगेगी Paytm.